नमस्कार आप देखरें सिटी नियूस और मैं हूँ आपके साथ सुप्रिया जासिप आये खबरों के सुरुआत करते हैं इसके सरक्यों से अहलियापूर थाना छेतर से फिर धरे गए दो साहिवार अपराधी पूश ताच के बाद दोनों को भेजा गया जेल डियस पी जितवाहन औराओं ने प्रेस वारता कर दी पूरी जानकारी नगर कॉंग्रेस ने लगाया मेडिकल कैम्प विवेकानन हॉस्पिटल के सहयोग से लगा कैम्प भारी संख्या में मरीजों की हुई जाच चालिस दिवसिये कराटे क्लासिस का हुआ समापन प्रेवना साखा के सौजने से संचालित हो रहा था क्लास अंतिम सत्र में उतक्रिस्ट प्रदर्शन करने वालों को किया गया सम्मानी और स्वतंत्रता दिवस के सांस्कृतिक कारिक्रम को लेकर हुआ ओडिशन इसकूली प्रतिभावानों ने दिखाई अपनी प्रतिभा माहौल रहा सांदार अब कबर विस्तार से अहिल्यापूर्थाना चेतर से प्लिस ने फिर दो साइवर अपरादियों को दबूश लिया डियासपी जीतवान उरावनी प्रेशवारता कर अपरादियों को मीडिया के सामने लाया ग्रीडी में साइवर अफराधियों पल्लगातार पुलीसिया गाज गिर रही है एक वर फिर अहिलियापूर धाना छेतर से दो साइवर अफराधी दबोश लिए गया है बताया गया कि गुपत सूचना के आधार पर वर्य अधिकारियों ने अहिलियापूर धाना पुलिस को अलर्ट किया और धाना प्रभारी महमद फैज एहमेद के नेतरित्व में तीम गठित कर शातिर क्रमशा मनोस मंडल और तेजलाल मंडल को गरफतार कर लिया समद में साइबर धाना में विविन धाराओं के तहट मामला दर्ज कर दोनों को जेल भीज दिया गया इस बाबत डियस्पी जित्वा अनुराओं ने बताया कि दोनों साइबर क्राइम के कई कांडों में सलनिपत रहे हैं और पुलिस को इनकी तलास थी आखिरकार ये पुलिस के जाल में फस गए साखिन रूपडी ठाना नरायनपूर जिला जामताडा की गिरबतारी हुई है साथ में चार मुबाइल फोन दस फरजी सीम कार्ड के साथ गिरबतार किया गया है इनकी गिरबतारी ग्राम पंदनिया के दरांगडी जाडी के पास इनकी गिरबतारी हुई पुर्व में भी तेजलाल मंदर काफी साइबर काणों में उनका नाम आया है पहले से ये साइबर अपरादी रहे हैं इनके उपर पुराना काण लगबद तिन-चार काण इनका पुर्व से रहा है तो कभी बड़ी उपलब्दी है अच्छी उपलब्दी है जिरेडी पुलिस के लिए और इसके लिए पूरी टीम को साइजामाद और उनकी टीम को हम लोग पुरस्कृत करने के लिए अनुसर्था करेंगे धन्यवाद सर्जेसी बोस बालिका हाई स्कोल में छात्राओं को आत्मरक्षा की तकनीक से लायस कराने के लिए मारवारी युवा मंच प्रेवना साखा के सौजने से 40 दिवसिय कराटे क्लास संचालित कराया जा रहा था यहाँ वरिष्ट कराटे कार सिंसाई करन कुमार छात्राओं को कीक पंच आधी का प्रसिक्षन दे रहे थे सुक्रवार को इस 40 दिवसिय सत्र के समाप्ती कर दी गई समापन समारोह में बतोर मुख्यति थी प्रख्या चाइल्ड स्पेसलिस्ट डॉक्तर अपेक्षा पाठक सरीक हुई वही मौके पर मंच के प्रांती अध्यक्ष राकेस मोदी, साखा की अध्यक्षा, कविता रजगडिया, सचिव लच्मी सर्मा, सुजाता कयाल, आसा खंडेलवाल, सरीता मोदी, सरीता अगरवाल, सलोनी जैन, रिया अगरवाल, रीमा अगरवाल, स्वेता सर्मा, खुसबु केडिया आदी मौजूद थी कारिक्रम के दौरान दस सिर्ष परतिभागियों को इसमर्ति चिन प्रदान किया गया वहीं मौके पर सभी परतिभागियों को परमान पत्र देकर उनकी होसला अभजाई की गई इस दौरान तमाम लोगों ने कहा कि आज बच्चियों को आत्म नि स्वास विक्सित होकर निखल सकेगा स्वास बच्चियों तुहानी को नारी कि अब स्थोर्ण बद करने कि अबनाजेशियंगे आजसे और विच्वास बदने चाहिए इस तरह से अपने आगे पर से अगे करेंगे बहुत अच्छा लगाई से देख कर लोगों के सोच बदर रहे हैं लोगों के थोट्स बदर रहे हैं लड़किया अब बाहर निकल देएं आप घर के आंगर में बैठती हैं शारी कि समापन समारो रहा है डिफेंस क्लासेज का जो हम इस स्कूल में स्टार्ड किये थे आज से 40 दिल पहले स्कूल को नाम है जेसी बोस्रोल स्कूल तो हम चाहरे हैं कि लड़किया कूब आगे बढ़े खाली यही नहीं हम सारी गिरिडी की लड़कियां का आगे बढ़ाना चाहरे हैं डिफेंस क्लासेज के तुरू ताकि आगे चलके किसी लड़कियों के साथ नायंसाफी न हो लड़के जो मन चले होते लड़कियों को छेड के कुछ भी करके चले जाते हैं हम नहीं चाहते हैं कि आजकल की लड़कियां पीछे वेटे वो भी आगे बढ़े और लड़को प्रतिनी दी एवं समाजी कार्य करता उपस्तित थे जीलक रामन विकास अविकरन की और से शुक्रवार को नगर भवन में जीला इस तरिय जन सुनवाई कारी करम का यूजन किया गया इस माकी पर डीडी सी बाल मुकुंद दास, स्टेट प्रतिनी दी जगत नरायन, स्र पी विस्वनाथ सिंग, डी आर पी रविंदर सिंग मुंडा, जीप अध्यक्ष राके समयतो, जीप उपाध्यक्ष कामेश्वर पासवान, विधायक प्रतिनी दी अनुप सन्हादि उपस् सायतों का समाजिक अंकेच्छन कर जन्सनवाई की गई, जिसमें मंद्रेगा कारियों में आन्यम मित्ता को लेकर भी चर्चा की गई, इसकारिक्रम में भीमलाल साहू, वैदनाहत प्रिशाद वर्मा, जीला परिसर सदस्य बीडियो, बीपी ओ, जेई, मुख्या, पंचैस, स एवं कापिस संक्या में ग्रामिनों के उपस थेती रही के बिना किसी अन्मी तरह के भेदवा, इसमें ने कोई जाती बंदर है, ने कोई बंदर है, ने कोई बंदर है, ने कोई बंदर है, ये सबों के लिए, ये योधना लागु हुई। अब ये प्राम्त कर लिया है, अब ये बाल्या वस्था से सैस्वा वस्था की हो, अग्रिसर है, और आप सभी जाते हैं, ये किशुरा वस्था ने होता है, वो बड़ा ही, शम्वेदन सीद, तो ये मन्रेगा, का अब इमा होगा, लगभग बार वर्स तक, ये देश के कुने कुने में, हर टोले में, कोई भी टोला इससे अचुदा नहीं रहा, का इने के शिए इसका उचिव गुदा का सवाग बेगने को बिला, इन नहीं का कैचांच है, जिलास तरफर किया या रहा है, तो सभी बिली ने कुना अनु पाला ने की कोपी लाया है, उम्रेया का, जिसमेश अभी तरिको पीरी पाहान का, तो पानम मां तेखा गया, इसमा प्लेंटी जमा होगा की जमा नहीं कर पाए इसलिए भी भागिये करवाई उसलिए यह मैं सरकार से मांग करता हूँ मनरेगा 2005 के तहत जन सुनवाई का जिला का करिक्रा में जिसमें राज्य सरकार ज्वारा पदेन में मनोनित जूरी में से एक सदसे हूँ और उसके तहत आज देवरी प्रखंड से सुरुवात किया गया है ज़कि काफी अनिमिताएं उसमें मिली है फर्जी निकासी हुआ है और आनन फानन में यह रिपोर्ट दिया गया है इसका मतलब है कि वहा के जो BPO है वहा के जो कर्मी है मन्रेगा के कर्मी जो प्रखंड में पदस्ठापित है निश्चीत है कि रासी ले करके वो कारिय नहीं करते हैं और कही न कहीं देवरी जैसे उब्रवाद प्रभावित छेतर में विकास जो है कागज़ पर हुआ है और तो उसका प्रमान आज मिल रहा है, और उस प्रमान के तहट अभी हम लोग फाइन किये हैं, और उस फाइन के तहट उसको एनार रासीद होना चाहिए, सलेट वुर्फ खोरोडी में, लिख दिया है मैजदूरी का भुक्तान, वहाँ निस्पादित कर दिया गया है, ग्राम सब एक्ट का उलंगन है, और इस पर कारवाई संभव है, जो भी विदी संभवत उसमें, एक्ट के प्रावधान के ताथ है, फाइन है, जो भी मामला है, उसको जूरी होने के नाते हैं, और जो हमारे राईजे से रिशोस पसन आए हैं, अगर आए हैं, हमारे जिलापरसत के पाच मुक्त में की गई, नगर कॉंग्रिस कमिटी ग्रेडी के द्वारा शुकरवार को निस्सुल्ग चिकिसा जान सिवर कायू जिन चैताडी के विविकानन्द हॉस्पिटल दुर्गापूर के सहीयोग से किया गया, इस शिविर का उटगाट एन जेपी सीसी कॉडिनेश कमिटी के चेयर्मेन अजे कुमार दुबे और पुर्वसांसा डॉक्टर सर्फराज जहमत ने फीता काड़ कर किया, शुविर में करीब सो असाध्य रोग इवम गंभी रुप से पिरित मरीजों की जाच और इलाज की गई, माकी पर विवेकानन्द हॉस्पिटल की इस चक्रवर्ती डॉक्टर एल के चक्रवर्ती माजूद थे, वही इनका सहयोग विवेकानन्द हॉस्पिटल से जुड़े जहनती चक्रवर्ती निरंचेर मंडल, निताई, मनीशा, कवीता, रंजना आधी कर रही थी, सिवर का यूचन कॉंग्रेस नेता नरेंदर सिन्हा क पासवान, शब्बन खान, मुहमद शकील, मुहमद बुच्चु, मदन विस्वकर्मा मुहमद नेशाब अहमद, राजस तूरी समेक काफर संक्या में ग्रामेना कारेकर तौपस दिते आज यहां कॉंग्रेस परिवार के तरफ से, इस छेतर में जो चिक्ट्सा की असुविदा है, उसको ध्यान में रखते वी और खास करके जो ग्रामेन छेतर हैं, इसमें कॉंग्रेस परिवार ने एक कैम्प लगाया है, इसमें यहां के हमारे नरेंदर सिन्हा जी, अध्यक और तमाम हमारे युवा कॉंग्रिस साथी और पूरा कॉंग्रिस परिवार दुरगापूर के विवेका निंद होस्पिटल से जो बड़े डॉक्टर लोग हैं वो आई हुए हैं और यहां के तमाम छेत्र के जो मरीज हैं जो परिशान लोग हैं उनका चिकित्सा करेंगे और पूरे दिन यह कैम चलेगा इस तरह का कैम आने वाले दिनों में पूरे गिरिडी छेत्र में इन हमारे साथियों ने निरिलिया है कि चलाएंगे और आगे भी जड़ेगे कॉंग्रिस कार्याय में शुक्रवार को जेपी सीसी कॉइडिनेशन कमीटी के चेर्मेन अजय दुबे पहुंचे यहां पार्टी नेताओं से मिटिंग के बाद में प्रेश से भी मुखातिब हुए जेपी सीसी कॉइडिनेशन कमीटी के चेर्मेन अजे कुमर दुबे का दारा गुरुवार को ग्रेडी के लिए हुआ यहां उन्होंने कॉंग्रेस भवड में पार्टी नेताओं के साथ पहले एक बैठर की बाद में स्री दुबे प्रेश से भी मुखातिव हुए बाद में स्री दुबे प्रेश से रुबरु होते भी कहा कि भाच्पा सरकार से आम अवाम परिशान है सरकार के नेतिया जनवी रोदी है जिसके खिलाफ कॉंग्रेस मुखर होकर खड़ी हो रही है उन्होंने कहा कि अगामे चुनाओं के मदे नजर पार्टी बेहत ससकत रूप से उभर रही है और निस्चित है आने वाले वक्त में भाच्पा को उसकी करनी का फल भुगतना होगा ग्रेडी छेतर में ग्रेडी जला कॉंग्रेस क्रमिटी के और यहां के सभी बरिशनेताओं से मिलने के उद्यसे से हमाए हैं और मुख्य उद्यस से हमारे जहारकंड के राष्टी प्रभारी आरपेन सिंग सहाब जो CWC के मेंबर भी हैं ओनरेबल जह प्रभारी उमांग स्रिंगार जी और हमारे सभी बरिशनेता यहां पांच दिन तक प्रदेश में मेराथन बैठ के किये हैं अपने साथियों के साथ और उन्होंने चुनाव के सम्मंद में मिसन 2019 का जो तिर्ष दिया है और जोंकर निरदेश है वो जिले स्तर पर हम लोगों को उचाना है उसी क्या लोग में हम धनबा ग्रेडिया हैं आज परिस्किती ऐसी है कि भारती जिंता पार्टी की जो सरकार जारकंड के अलग होने के बाद से जब से बैठी है मैं समझता हूँ सबसे अधिक बरसों से ये सरकार इस राजे में सासन की है लेकिन दुरभागे है आप सब ग्रिडी से हैं यहां के चिकित्सा की बेवस्ता, यहां के सदर हस्पताल की बेवस्ता, यहां के जो महिलाएं हैं जो प्रसों में कितने महिलाओं की जान चले जा रहे हैं कोई सुब्या नहीं है ग्रामीन छेत्रों में गरीवी रेखा से नीचे रहने वाले लोगों के जो हालात है अक्तिफर्टे की चोवाओंधा, श्रूसनों का अऄन और इसल रthing जो सुजाने स Cathedral के लिए और इसले भी हो, सबसे ज़ादा आउँ ए यहां के ध料 बेण यहां के साथ यौसी बता चला है के निश्यत्रूप से आने वाले दुनों में ज्यारखन प्रदेश के लिए ज्यारखन के विकास के लिए यहां के तमाम लोगों के लिए यहां के गरिकों के लिए यहां के गरिकों के लिए यहां के गाउं में रहने वाले लोगों के लिए हर हालत में मिशन 2019 में केंद्र से भ में इन जहित जीके जाने कि एक सब्सक्राइब कुए जिक्ष्षफ, लिया गय इस माकी पर D.S.E. कमला प्रिशाद पत्रकार अर्विंद कुमार स्कुल प्रभारी मुन्ना कुश्वाधी उपस्तित थे। बताय गया कि ग्रेडी के 25 स्कूलों के विद्यार्थियों का ओडिश लिया जा चुका है। इन सभी में से जिसका चयन होगा वह 15 अगस्त को जीला प्रसासन द्वारा आयूजित होने वाली कारिक्रभ में हिस्सा लेंगे। इस माकी पर ग्रेडी के विद्यार्थियों समेट कई लोग पस्तित थे। से जुका से वे पहला एडियों समय करना हम्रेडी करभ में में से जुका से जाला इले की विद्यार्थियों. जिल्ला प्रसासन की ओर से आयोजी सुतंतरतादिवा समारो के आउसर पर सांस्कृति कार्शक्रम का आयोजन किया जाता है और इस कार्शक्रम के तहर आज सर्जिसी वोस विद्याले में हमारे अर्विन वाइसाफ के विशार इर्देस और नेत्रितों में हम लोग आडिशन का काम करद रहे हैं अभी करीब 25 विद्याले का आडिशन हो चुका है और इसके बाद जूरी मेंबर्स इसका फाइनल सेलेक्शन लिस्ट करेंगे और उसमें जो चैनित होंगे दिशार इर्देस के रूप में वो फाइनल हमारे सांस्क्रति कार्श करम में रदर्सन करेंगे दिलाप्र सांसन की वर से आएजी के पूरों इस्तित शीवा मोटर मोबायल में शुगरवार को पूरे देश में पियाजों के 25 लाग राहक बनने के वज में खुसिया मना रही है इसी करम में ग्रेडी के बूरों इस्तित शीवा मोटर मोबायल में शुकरवार को एक महतसब का आयू जिन किया गया इस मौकी पर सुबास पबलिक स्कूल के निदेशक संजस सिंग डेपियस के सरिच्चा सुलूजा समेथ कई गन्मानी आये ग्राहकों को प्रोजेक्टर के माध्यम से गारियों की स्विधाएं बताई गई इधर मौकी पर ग्राहकों के साथ मिलकर केक काट कर खुसिया मनाई गई मौकी पर सीवा मोटर मोबायल के निदेशक संजस साओ ने बताया कि पूरे देश में 25 लाग ग्राहक बनने की ख प्री वीलर डीजल गारियों पर दी जा रही है साथ ही फोर वीलर गारियों में वोल्टर थाउसेंड पर एक साल तक मैंटेनेंस फ्रीज विधा भी दी जा रही है और ड्राइवरों के लिए एक लाग का एकसिडेंचल वीमा बिलकुल फ्री दिया जा रहा है इधर कांदी के सिक्के एबं लग्की को पन दिया जाएगा जिसमें प्रथम प्रसकार प्याजियों की अपीलर स्कूटी सैंसंग फ्रिज वासिंवसिंग मिक्षर समेथ ठेरो उपार दिये जाएंगे इस महादसब की सफलता में मुख्य रूप से प्याजियों ऑफिसर संतोस कु अपाई में हुए इजाफ़ा तथा खासियत के बारे में भी बताया यहां की मिसी अप動 कीजिवति ओी का इंग by ब 2023 बना संपी बता bene मेजिए पहले हम लोग आपको जो एंभार्ट किया है उसकि तो रिजट हो गार्द य immigrant का एकी का कॉशतोर और हम और हम और आयो है को से की आ हम और और जिरि आई साह्ति होया gefह cents पियाजियों ने आपके बहुता हुलाद पच्छीस लाग कस्टमर्ट जो है हम लोगों ने पूरे इंडिया में बनाया है जो कि एक इमार है और जो भी बनाया है वो आपके कारण है इसलिए मैं चाहता हूं कि एक बार अपना जोर सित्तानी बजाई है कर थे में पचीसलाग गरहो को के साथ क्या grassroots को क्या शाद किया है जो बहुत ही? कुछ का भिद करिड़ें और शायद में ने जे इस बिजनस को आगे बढ़ाने है और इस बिजनस के अपना परिवार में चबाए है प्याजयों आज बहुत बड़ी ग्राहकों के लिए शौगात लेके आई है वो शौगात यह है कि हमारे थ्री विलर में और फोर विलर में 42 मेने की वारेंटी नहीं पाई आती किसी और कमपनी में जो प्याजयों अपने 25 लाग क्राहकों के आने के उप्रच में यह ओफर लाया है 42 मेने की वारेंटी शाथी हर एक ग्राहक को अभी से लेके दिवाली थ्र की खरीद पे 25 ग्राम के चांदी के सिक्के फ्री में दिये जाएगा साथी एक लग्की कुपन दिया जाएगा जो दिवाली के बश्चा ड्राव होगा उसमें पहला प्राइज प्याजियो अप्रेलिया स्कूटी है दूसरा प्राइज शेंसन फ्रीज है तिसरा प्राइज वासिंग मशीन है और कई अन्य उपहार उपहार है यह लगता अभी से जिवाली तक चलेगा और हम समझते हैं गरहत इसका फाइजा लाव उठाएगा बदलते मौसम के साथ प्रकृते में काफी कुछ बदलाव आ रहा है इस मौसमी बदलाव का सबसे ज़्यादा असर बच्चों में हो रहा है अधिकांस बच्चे बीमार दिख रहे हैं और अस्पतालों वा क्लिनिकों में बाल रोग्यों के भरमार नजरा रही है इस संदर्म में आज हमने प्रठ्षात सिसु रोग विसेसग्य अपेक्षा पाठक से बातचीत की इस दौरान उन्होंने कहा कि बच्चे बेहद समवेदन सील होते हैं उनके सभी सिम्टम पर माबाप को ध्यान रखने की आवे सकता है उन्होंने कहा कि बच्चों में जरा भी परिसानी देखे जाने पर तुरंत ही चिकित्सा की सलाह लेने की दरकार है इस मौसम बदलना और इस मौसम बच्चे को अबहावी तेखने हैं लगलाग पर प्रक की बिमारियों से वज़ा क्या है यह मौसम चेंजिंग में तरह हैं कभी गर्मी तरह थान जब बादिश इस तरह से होता है तो जनरली के ओते हैं से बच्चे को तो से कम कपड़ा पहना के स्कूल बेच दिया तो इस अड़नी बारिश होगी मौसम फंडा होगी तो फर लगते हैं यह बच्चे को कपड़ का पहना होगा है तो इस वज़े से सर्दी खान से काफी चेंजिंग सीजन है क्लस बारिश का ताहिम है से मलेल्य और देंगु अप्र फर लागा हुआ है तो उससे भी बच्चे का पुर्वामें तो होगी तो इससे भी प्रीवेश स्थी बच्चे के दाताज है जो इसे बाद कैसे बिखार लाग़ा है, अगर जिसे लिखारा है जाए जुटरी थेका रसान तरण के लिखने टाज एसे के घड़ाया है नहीं आगान जो पोडियों छुटिए बतायए पर इसे बच्गी रह रहना है जो बता है लेकिन जोक्तर्स दुझाए लेखंधे एफ कार दिखने है कि विए सब्सक्राच मेपन, अगल चुरूबाई जब करें, लिखने है अगले मेपार हो 21 C इस सीजन में नुबॉर्ण मेबी के लिए क्या साला हुए? नुबॉर्ण मेबी के लिए ओर्ड्रेस्ट रखना चलिए बच्चों को स्पेशली जो परिफ्रीज होता है, जिसे हैंज हो गया, फीड हो गया, सहर हो गया, उसमें अच्छे से ठरकें, कैपना के रखें, में हैं होया, में हो एड़्ड़, कर दिए पॉटके हो, चादर उरह सेुएsed, बच्छा सौरा हो, फो टुच्छाल अच्छाल को बेदिये होगें, जिसे है, जिसे में अच्छे अच्छेपर है, बच्छे सॉरह बं करें हो बहार से, घरके हो. माफोर यदेज से अशुछी को देना है? मादर्स फेड होती है है क्या सब्सक्राइब नहीं करने क्या है छे महिने तक जाओटाएब कुराना चाहिए ऐसे तो चूला हम चाहिए लिए लिए तक सब्सक्राइब लोक करने है अगर बहुत अपंदेसा इंटर होती है अच्छान की अच्छान की निए वाज पूरे लाइफ लॉड़ाँ की अच्छान की वाज्टे आपट रहती है मत्रस्टी आथ इसे सादा भीमारियों पाने आप के अच्छान पता नहीं चलबाता है लेकिन बच्चा बिमार इतना है, तो उसके लिए क्या करना है? ज़रूर्ट ने ज़रूरी है, अगर लग रहा है कि बच्चा बिमार है, तो चोटे-चोटे साइन्स और सिंप्टम्स पर करना चाहिए ज़रूरी है, ज़रूरी है, तो बिमार इतना है, तो फिर अगर रहें तो फिर आगे पर बिमारी को बढ़ने से आवी रोग सकता है अहलियापूर थाना छेतर से फिर धरे गए दो साहिवार अपराधी पोश्टाश के बाद दोनों को भेजा गया जेल डियस्पी जितवाहन औराउं ने प्रेस वारता कर दी पूरी जानकारी नगर कॉंग्रेस ने लगाया मेडिकल कैम्प विवेकानन हॉस्पिटल के सहयोग से लगा कैम्प भारी संख्या में मरीजों की हुई जाच चालिस दिवसिय कराटे क्लासिस का हुआ समापन प्रेवना साखा के सौजन्य से संचालित हो रहा था क्लास अंतिम सत्र में उत्क्रिष्ट प्रदर्शन करने वालों को किया गया सम्मानी और स्वतंत्रता दिवस के सांस्कृतिक कारिक्रम को लेकर हुआ ओडिशन इस्कूली प्रतिभावानों ने दिखाई अपनी प्रतिभा माहौल रहा सांदार तो ये था हमारा आज का अंक, आज के अंक में बस इतना ही अगले अंक में फिरस्ट मुलाकात होगी कुछ अगने खबरों के साथ तब तक लिए दिखे हमारी पूरी टीम को इजाज़त नमस्कार